मित्रों नमस्कार। इस वीडियो में हम Mock Poll की प्रक्रिया के बारे में जानेंगे। मतदान केंद्र में Mock Poll मतदान हेतु निर्धारित समय के 90 मिनट पूर्व किया जाना है। 90 मिनट पूर्व कम से कम दो अभिकर्ता या अभ्यर्थी नहीं आए हैं तो आपको 15 मिनट तक इंतजार करना है। 15 मिनट तक इंतजार करने के बाद भी कोई भी अभिकर्ता या अभ्यर्थी नहीं आता या केवल एक ही अभ्यर्थी या अभिकर्ता आता है तो आपको Mock Poll की कार्यवाही प्रारंभ कर देनी है। Mock Poll की कार्यवाही प्रारंभ करने के पूर्व आपको कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना है, जिसमें ये जो वीवीपैट का जो पेपर रोल का सेक्शन है उसमें रिटर्निंग ऑफिसर का एड्रेस टैग लगा हुआ होगा। कंट्रोल यूनिट में जो पावर पैक सेक्शन है और बैटरी सेक्शन है उसमें रिटर्निंग ऑफिसर के द्वारा एड्रेस टैग से सील किया गया होगा। बैलेट यूनिट में ऊपर और नीचे रिटर्निंग ऑफिसर के द्वारा एड्रेस टैग लगाया गया होगा। ऊपर और नीचे पिंक पेपर सील लगाया गया लगाया गया होगा रिटर्निंग ऑफिसर के द्वारा। कंट्रोल यूनिट में भी लेफ्ट और राइट साइड में पिंक पेपर सील लगाया गया होगा। इन चीज़ों को आप तस्दीक कर लें। इसके पश्चात आपको यूनिट्स को उनके निर्धारित जगह पर रखना है। कंट्रोल यूनिट मतदान अधिकारी क्रमांक तीन के पास रहेगा। वीवीपैट और बैलेट यूनिट जो है वो वोटिंग कंपार्टमेंट में जाएगा। वोटिंग कंपार्टमेंट में प्रथम बैलेट यूनिट के बाईं ओर अर्थात लेफ्ट साइड में आप वीवीपैट को रखेंगे। रखने के पश्चात आप कनेक्शन की प्रक्रिया करेंगे। वीवीपैट के केबल को कंट्रोल यूनिट से कनेक्ट करेंगे और बैलेट यूनिट के केबल को आप वीवीपैट से कनेक्ट करेंगे। ये कनेक्शन करते समय आप अवश्य रूप से ये ध्यान रखेंगे कि कंट्रोल यूनिट का power on off switch off स्थिति में रहे। किसी भी स्थिति में ऑन कंडीशन में आप पावर केबल को डिस्कनेक्ट या कनेक्ट नहीं करेंगे। ऑफ करने के बाद ही आप सारी कार्रवाइयाँ करेंगे। जब आप ये सारा कनेक्शन कर लें तो वीवीपैट के और बीयू के केबल को ज़्यादा टेंशन ना आए, इसके लिए जो जिस टेबल में वीवीपैट और बीयू रखा हुआ है उसी टेबल के पाए से टेप से आप इसको टेप कर देंगे। ये पूरी प्रक्रिया होने के पश्चात हम वीवीपैट के पीछे की ओर दिए हुए पेपर रोल नॉब को हॉरिजॉन्टल मोड से वर्टिकल मोड में ले आएंगे। वर्टिकल मोड में करने के पश्चात थर्मल पेपर रोल हमारा जो अंदर में हमने फिक्स किया है वो फ्री हो जाएगा और काम करने लायक स्थिति में आ जाएगा। ये पूरी प्रक्रिया होने के पश्चात आप कंट्रोल यूनिट के स्विच को ऑन करेंगे। जैसे ही आप कंट्रोल यूनिट के स्विच को ऑन करेंगे, वीवीपैट सात तरह की टेस्ट स्ट्रिप निकालेगा।
सात तरह की पर्चियां निकलेंगी और कंट्रोल यूनिट के डिस्प्ले सेक्शन में एलईडी को चेक किया जाएगा। फिर मशीन अपने आप को सेल्फ डायग्नोज करेगा और एक एक करके रिपोर्ट्स शो करेगा। यहाँ पर डेट और टाइम दिखा रहा है, जो रियल टाइम और डेट दिखाएगा और उसका समय भी दिखाई दे रहा है। ये सीयू का सीरियल नंबर दिखाई दे रहा है, जो कि आपको कंट्रोल यूनिट के पीछे बार कोड या उसकी बॉडी पे लिखा हुआ है। कैंडिडेट की संख्या 16 दिखाई दे रही है। बैटरी का परसेंटेज 99 दिखाई दे रहा है। कैंडिडेट की संख्या आपके विधानसभा में जितने अभ्यर्थी होंगे नोटा सहित उसके हिसाब से ही दिखाई देगी। उतनी संख्या है या नहीं फॉर्म फॉर्म सेवन ए से आप मिलान कर लेंगे। अब ये मशीन अपने यूनिट्स को चेक कर रही है। बी you one को ओके बताया, अब वीवीपैट टेस्ट कर रहा है, वीवीपैट को भी ओके बताया। अब ईवीएम is ready, मतलब अब हम काम करने के लिए तैयार हैं। सबसे पहले Mock Poll शुरू करने के लिए आप रिजल्ट सेक्शन को ओपन करेंगे। रिजल्ट सेक्शन को ओपन करके इसका क्लियर बटन दबाएंगे। क्लियर बटन दबाने के पीछे लॉजिक ये है कि यदि पहले का कोई डाटा इसमें होगा जो कमीशनिंग के समय रह गया होगा, वो पूरा का पूरा इरेज हो जाएगा। आप क्लियरिंग बटन, क्लियर बटन दबाएंगे तो डिलीटिंग पोल डाटा यहाँ पे लिखा जाएगा, डिलीटिंग पोल्ड वोट्स, और ये सारे वोट्स को डिलीट कर देगा और सभी कैंडिडेट के लिए वन बाय वन ज़ीरो दिखाई देगा। टोटल कैंडिडेट 16 हैं। चूँकि हमने प्रशिक्षण जागरूकता की मशीन यूज़ की है, इसलिए इसमें हमने 16 डमी कैंडिडेट्स के लिए इस मशीन को सेट किया हुआ है। आपके विधानसभा में जितने कैंडिडेट्स होंगे नोटा सहित, उतने कैंडिडेट्स की संख्या यहाँ पर दिखाई देगी। इसको आपको तस्दीक करना है। अब कैंडिडेट वाइज वोट जो है संख्या दिखाई दे रही है, इसको ज़रूर से आप निर्वाचन अभिकर्ताओं को दिखा, मतदान अभिकर्ताओं को दिखाएंगे कि सारे कैंडिडेट्स के लिए मशीन वोट ज़ीरो दिखा दे, दिखा रही है। कैंडिडेट टू के लिए वोट भी ज़ीरो है। इसी तरह सभी 16 कैंडिडेट या आपके निर्वाचन क्षेत्र में जितने अभ्यर्थी हैं उनके लिए वोट्स की संख्या क्लियर दबाने के बाद ज़ीरो दिखाई देगी। 16 कैंडिडेट्स के लिए ज़ीरो वोट्स दिखा दिया गया है। उसके पश्चात डिस्प्ले जो है वो गो ऑफ हो जाएगा और रिजल्ट जो है क्लियर जो है वो एंड हो जाएगा। अब ये मशीन आपकी वोटिंग के लिए तैयार है। आपको एक काम और करना होगा, वीवीपैट में आपको उनके इसके ड्रॉप बॉक्स को खोल करके दिखाना होगा कि इसमें पहले से भी पहले से ही कोई पर्ची नहीं है। तो हम सबसे पहले ये दिखा देंगे कि इसमें कोई भी पर्ची पहले से ही उपलब्ध नहीं है। उसके पश्चात मतदान अधिकारी क्रमांक तीन अपने कंट्रोल यूनिट के पास बैठेगा और बाकी के जो अभिकर्ता हैं और मतदान अधिकारी कोई भी एक या पीठासीन अधिकारी स्वयं वोटिंग कंपार्टमेंट में जाएंगे। प्रक्रिया ये है कि आप रैंडम रूप से आपके निर्वाचन क्षेत्र में कैंडिडेट्स के प्रत्येक कैंडिडेट्स के लिए कम से कम एक वोट देंगे और पूरे Mock Poll प्रक्रिया के दौरान कम से कम 50 वोट डाल करके Mock Poll करेंगे। आशा यह है कि यदि आपके यहाँ 50 कैंडिडेट हैं नोटा सहित, तो सभी के लिए एक एक वोट डालने से आपका 50 का टारगेट पूरा हो जाएगा। लेकिन यदि 5 कैंडिडेट हैं तो प्रत्येक कैंडिडेट के लिए एक एक वोट तो डालना ही है, उसके अलावा आप टोटल करने के लिए उसको राउंड वाइज 10 बार वोट दबा करके 50 वोट कर सकते हैं। 50 वोट डालना ज़रूरी है और सभी कैंडिडेट्स के लिए एक वोट डालना ज़रूरी है। मतदान अधिकारी क्रमांक 3 कंट्रोल यूनिट से बैलेट बटन को दबाएगा। बैलेट बटन को दबाते ही कंट्रोल यूनिट के ऊपर डिस्प्ले सेक्शन में रेड लाइट जल जाएगी। ये बिजी लैंप है, ये बता रही है कि अब कंट्रोल यूनिट बिजी है। At the same time ballot unit में ग्रीन लाइट जो है वो जल जाएगी और जो कि रेडी लैंप कहलाती है। अर्थात अब ये बैलेट यूनिट मतदान करने के लिए तैयार है। अब पीठासीन अधिकारी अभिकर्ता को बोलेंगे कि किसी भी एक कैंडिडेट के नाम के सामने का नीला बटन दबाएं। जैसे ही नीला बटन उसके द्वारा दबाया जाएगा, उसके सामने का एरो मार्क है वो ग्लो करने लगेगा रेड कलर में और साथ ही साथ ये ग्रीन लाइट जो है वो बुझ जाएगी और वीवीपैट पर उसी कैंडिडेट के नाम और चुनाव चिन्ह की एक पर्ची यहाँ पर 7 सेकंड के लिए वीवीपैट पर दिखाई देगी, जो इस बात का तस्दीक करेगी कि आपने जिस कैंडिडेट को वोट दिया है उसी के लिए मत रिकॉर्ड हुआ है। तो मैं आपको दबा कर दिखाता हूँ। मान लीजिए हमने इस बटन को दबाया तो इस बटन के सामने की रेड लाइट जल गई और वीवीपैट से एक स्लिप दिखाई दे रही होगी जो 7 सेकंड के लिए दिखाई देगी। सेम कैंडिडेट के लिए आप इसमें देख पा रहे होंगे और ये स्लिप कट करके ड्रॉप बॉक्स में नीचे गिर जाएगी वीवीपैट के और कंट्रोल यूनिट से एक बीप की आवाज़ आएगी और कंट्रोल यूनिट का जो रेड बिजी लैंप है वो बुझ जाएगा। ये विशेष रूप से आप ध्यान रखेंगे कि किसी भी कैंडिडेट को वोट डाल रहे हैं, इसका एक हस्तलिखित रिकॉर्ड प्रिसाइडिंग ऑफिसर के द्वारा रखा जाएगा कि किस क्रम में किस कैंडिडेट को वोट दिया गया है, ताकि आप जब वीवीपैट पेपर स्लिप से रिजल्ट का मिलान करेंगे तब आप सही तरीके से मिलान कर सकें। हस्तलिखित रिकॉर्ड बहुत ज़रूरी है। जब आप पूरे 50 वोट कंप्लीट कर लेंगे, 50 वोट डालने के पश्चात आप कंट्रोल यूनिट का क्लोज बटन को दबाएंगे। अब डिस्प्ले सेक्शन में क्लोजिंग शो होने लगा। कितने बजे पोल क्लोज हुआ वो इसमें दिखाई दे रहा है और लास्ट में एक मैसेज आएगा पोल क्लोज्ड। टोटल हमने 7 वोट ही डाले हैं आपको दिखाने के लिए, यहाँ पर कम से कम 50 शो होना चाहिए। पोल क्लोज्ड। हमने चूंकि इसको डेमो वीडियो बनाया है इसलिए केवल सात वोट डाला है, आपको इसमें पचास वोट मिनिमम डालना आवश्यक है, अनिवार्य है। इस तरह से अब पोल क्लोज हो गया। अब इसमें आगे आप बैलेट इशू करना चाहेंगे तो भी बैलेट इशू नहीं होगा, इनवैलिड शो होगा। इस तरह से इनवैलिड शो होना शुरू हो जाएगा। अर्थात अब इस मशीन पे और कोई वोटिंग कभी भी नहीं हो सकती जब तक कि हम आगे के प्रोसेस को कंप्लीट नहीं करेंगे। अब चूंकि हमको रिजल्ट देखना है इसलिए हम रिजल्ट सेक्शन को खोलेंगे और रिजल्ट सेक्शन का ऊपर वाला बटन जो रिजल्ट वाला बटन है वो दबाया जाएगा। इसको जैसे ही दबाएंगे तो कैंडिडेट वाइज वोट की संख्या दिखाना शुरू हो जाएगा। इसको आपको एक हस्तलिखित कागज में लिखना पड़ेगा ताकि आप वीवीपैट पेपर स्लिप से मिलान करते समय आसानी से मिलान कर सकें। जैसे ही मैं रिजल्ट बटन दबाऊंगा इसमें रिजल्ट डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगा। देखिए यहाँ पे पोल स्टार्टेड टाइम और पोल एंड टाइम दिखा रहा है, कितने बजे आपने स्टार्ट किया, कितने बजे एंड किया। ये रियल टाइम में दिखाएगा। पोल स्टार्टेड टाइम आपका आठ बजे दिखाएगा, यदि आठ बजे है तो सात बजे दिखाएगा, यदि सात बजे है तो, और एंड टाइम जब आप क्लोज बटन दबाते हैं उस टाइम को ये रिकॉर्ड करेगा। टोटल कैंडिडेट्स मेरे सोलह हैं क्योंकि ये प्रशिक्षण और जागरूकता की मशीनें हैं। टोटल पोल वोट सेवन है। यहाँ पे आपका मिनिमम फिफ्टी दिखाना चाहिए या जितने कैंडिडेट हैं उतनी संख्या अधिकतम जो होगी वो दिखाई देगी। अब यहाँ पे रिजल्ट दिखाना शुरू हो गया। कैंडिडेट एक को हमने एक वोट दिया है, कैंडिडेट दो को भी हमने एक वोट दिया है। इसी तरह से जितने वोट्स आपने जिन कैंडिडेट्स को दिए हैं वो सारे वोट्स इसमें दिखाई देना शुरू हो जाएंगे। आप सभी अभिकर्ताओं को बोलेंगे कि वो इन वोट्स को खुद भी रिकॉर्ड करें, खुद भी लिखित करें अपने कागज़ में, ताकि बाद में वीवीपैट पेपर स्लिप से मिलान करते समय मिलान हो सके। इस तरह से सारे कैंडिडेट्स को, सोलह कैंडिडेट्स को प्राप्त वोट की संख्या यहाँ पर रिजल्ट सेक्शन में दिखाई दे दी। लास्ट में एंड आने के पश्चात भी हम आगे की कार्रवाई कर सकते हैं। रिजल्ट बटन को चाहें तो कितनी बार भी दबा सकते हैं, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होनी, हर बार वो रिजल्ट दिखाएगा। जब रिजल्ट बटन हम दबा लें और सारी चीज़ों को हमने अभिलिखित कर लिया है तो हम वीवीपैट के ड्रॉप बॉक्स से वीवीपैट पेपर स्लिप्स निकालेंगे। जितनी भी वीवीपैट पेपर स्लिप्स हैं उनको हम बाहर निकाल लेंगे। इसमें हमने जो टेस्ट स्लिप्स हैं उनको पहले ही बाहर निकाल लिया था। यहाँ पर आपको कुल सात वोट दिखाई दे रहे हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। हमने सात वोट डाला था तो सात वोट दिखाई दे रहे हैं। एक वोट इनको मिला, एक वोट इनको मिला, एक वोट इनको मिला, इस तरह से सात वोट दिखाई दे रहे हैं। ये वीवीपैट पेपर स्लिप से जो पर्चियां निकली हैं उन पर्चियों को आपको इसमें जो रिजल्ट मिला उससे मिलान करना होगा। वीवीपैट का जो पेपर स्लिप निकला और जो रिजल्ट आपके सीयू ने डिस्प्ले किया उसको आपने मिलान कर लिया तो आप Mock Poll का प्रमाण पत्र प्रिसाइडिंग ऑफिसर का पोल डे का रिपोर्ट का आप ज़रूर से भरेंगे और भर करके उसमें सारे अभिकर्ताओं के हस्ताक्षर लेंगे। जब आप रिजल्ट का मिलान कर लें जो कि सीयू में दिखा और जो कि वीवीपैट पेपर स्लिप से पर, प्रिंट हुआ, रिजल्ट मिलान करने के पश्चात इसके डाटा को आप क्लियर करना ना भूलें। उसके लिए आपको वाइट कलर में जो रिजल्ट सेक्शन में क्लियर बटन दिया है उसको दबाएंगे। सीआरसी करना इसीलिए ज़रूरी है Mock Poll के पश्चात कि हमारा पुराना डेटा, वास्तविक मतदान के पहले किया हुआ डेटा किसी भी तरह का इसमें उपलब्ध न रहे, इसलिए हम क्लियर बटन को दबाएंगे। क्लियर बटन दबाने से सारा का सारा डेटा जो है वो क्लियर हो जाएगा जो इसमें रिकॉर्ड हुआ है, अर्थात जो Mock Poll के दौरान हमने वोट डाले हैं वो सारा क्लियर हो जाएगा और कैंडिडेट वाइज हमें ज़ीरो वोट दिखाई देगा, सभी कैंडिडेट्स के लिए ज़ीरो वोट दिखाई देगा। इस चीज़ को हमें सारे अभिकर्ताओं को दिखाना है कि अब इसमें पहले सबके लिए एक वोट दो वोट दिखा रहा था, अब इसमें सबके लिए ज़ीरो वोट दिखा रहा है। आप देखेंगे इसमें टोटल पोल वोट्स ज़ीरो हो गया, पहले सेवन दिखा रहा था, अब ये टोटल पोल वोट्स ज़ीरो हो गया। सारे कैंडिडेट्स के लिए कैंडिडेट वन के लिए ज़ीरो, पहले वन के लिए वन दिखा रहा था, कैंडिडेट वन के लिए एक वोट दिखा रहा था, अब वो ज़ीरो दिखा रहा है। सारे कैंडिडेट्स के लिए वन बाय वन ज़ीरो दिखाई देगा जितने आपके निर्वाचन क्षेत्र में कैंडिडेट्स हैं। इस तरह से सभी 16 कैंडिडेट्स के लिए इन्होंने कंट्रोल यूनिट में देख लिया कि ज़ीरो दिखा रहा है। अभिकर्ता अब संतुष्ट हो जाएंगे कि जो पहले का डेटा है वो डिलीट हो गया है। इस डिलीट होने के पश्चात कंट्रोल यूनिट का ऑन ऑफ स्विच ऑफ कर देंगे। उसके बाद आप इसकी सीलिंग की प्रक्रिया प्रारंभ करेंगे। साथ ही आप वीवीपैट से जो ड्रॉप बॉक्स से आपने स्लिप्स निकाले थे, जिसमें आपका टेस्ट स्लिप्स भी होगा, उन सारी स्लिप्स को आप एक साथ रख करके इसमें पीछे की तरफ Mock Poll स्लिप्स का स्टैम्प करके आप सारे स्लिप्स को आप काले रंग के लिफाफे में डाल देंगे। काले रंग के लिफाफे में भरने के बाद आप इसको पिंक पेपर सील से सील करेंगे। ये पिंक पेपर सील आपको दिया जाएगा। ये पिंक पेपर सील आप देख रहे होंगे दो भागों में है, इस तरह से दो भागों में ये पिंक पेपर सील है। इस पिंक पेपर सील में एक ही सीरियल नंबर दोनों हिस्सों पे लिखा हुआ है, अर्थात ये दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। ये पिंक पेपर सील दो जगहों पे लगेगा एक ही लिफाफे में, ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ। ऊपर की तरफ हम ऐसे लगाएंगे इस तरह से लगाएंगे कि ये जो हिस्सा है वो कवर हो जाए। लेकिन इस पिंक पेपर सील को लगाने के पहले यहाँ गोंद से हम इसको लिफाफे को पूरी तरह से पहले सील कर लेंगे। पूरी तरह से सील होने के बाद चिपकाने के पश्चात ही हम ये वाला पिंक पेपर सील यहाँ ऊपर लगाएंगे और इस तरफ नीचे हम लगा देंगे। इस तरह से पिंक पेपर सील से हमने काले लिफाफे को सील कर दिया। काले लिफाफे में Mock Poll पेपर स्लिप्स हैं जिनके पीछे हमने ऑलरेडी Mock Poll स्लिप्स का स्टैंप लगाया है। यहाँ पर सारी जानकारियाँ, विधानसभा का नाम, मतदान केंद्र का नाम, मतदान केंद्र क्रमांक, ये सारी डाल देंगे। और डालने के बाद इस सील में पिंक पेपर सील के साथ साथ इस लिफाफे में भी अभ्यर्थी या उनके मतदान अभिकर्ता या और जो निर्वाचन अभिकर्ता यदि होंगे तो वो इसमें अपना साइन करेंगे, अपनी पार्टी का एफिलिएशन लिखेंगे और आप भी स्वयं इसमें हस्ताक्षर करेंगे। Mock Poll की इस प्रक्रिया को करने के बाद फिर आगे की आपको सीलिंग की प्रक्रिया करनी है। सीलिंग की प्रक्रिया के बारे में अलग से आपको जानकारियाँ दी गई हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।